नमस्कार मैं मिनाक्षी यादव स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे आज हम बनाएंगे चने के साग की चटनी जो खाने में बहुत टेस्टी होती है तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये टेस्टी रेसिपी चने के साग की चटनी बनाने के लिए मैंने ये थोड़ा सा चने का साग लिया है तीन हरी मिर्च ली है चार लैसून की कल्या ली है साग को हम काट कर अच्छे से धो लेंगे इसमें मैं डाल दूँगी एक चुपकी नमक और अब इसको हम पीसेंगे इतना पीसने के बाद आप हम इसमें दही मिलाएंगे दीरे दीरे करके जितनी आव सेकता होगी उतना और इसको पीशेंगे अच्छे से हम इसमें एक चम मस दही और अड़ करेंगे चट्नी बन चुकी है हम निकाल लेंगे इसको खटोरी के अंदर तयार है मेरी चने की साग की चट्नी बनकर तो आप भी बनाएए अपने घर पे ये टेस्टी रेसिपी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल मत भूलिएगा और साथी में दपाईए बैल आइकन ताकि आपको मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल रुके और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो उन्हें कीजिए लाइक शेर और कमेट्स करके मुझे बताए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी थैंक यू